Hello everyone, कैसे आप सभी, I hope आप सभी अच्छे होंगे, तो आज के इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे, आप आपके जो इंस्टिग्राम पोस्ट रहते हैं, उसको इस तरह से कैसे पिन करके रख सकते हैं, नमस्ते everyone, मैं हूँ वैशनवी और आप देख रहे हैं वैशनवी टेक इंवेस्ट किये बिना हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगे, कुछ important चीज़े हैं यहाँ पे, तो अगर आपको आपके जो इंस्टिग्राम पेज हैं, उस पे पिन करने हैं, आपके पोस्ट हो सकते हैं, तो आप सिर्फ तीन पोस्ट यारियल्स को पिन करके रख सकते हैं, अगर आप तीन से जाधा करेंगे तो आपके जो है, जो आपने पहले अड किया ता, अपर औहां पे जुदống पिन K research तो आपको याद रखना है कि आप जो भी पिन करेंगे, तो आपके सिर्फ तीन सब्वाइब दिख रहा है कि उसके बार्द आपको यहां पर यह जो प्रोफाइल इमेज दिख रहा है कि पर इस पर मैं क्लिक करेंगे तो आप यह पर देख सकते हैं अभी इस तरह से शो हो Girा यहां पे मेरे ज्यादा post नहीं है तो यहां पे शायद हो सकता है कि आपको समझ में ना है बट मैं आपको सिर्फ बताऊंगी कि कैसे आप आपके जो reels है या post है उसको कैसे pin करके रख सकते हैं अपस यहां पर यह post है, यह मेरा post है, यह real नहीं है, तो इसको कैसे अब pin करना है, तो यहां पर जो आपको 3 dots दिख रहे हैं, इस पर click करना है, उसके बाद आपको यहां पर pin to your profile का जो option है, इस पर click करना है, तो यह जो है, यह pin हो जाएगा, तो आप यहां पर देख सकते हैं, जो आप pin करना है, वो आगे आएंगे options, जो भी है, ठीक है, उसके बाद यह real है मेरा, अब इसको कैसे pin करना है, तो यहां पर simply आपको यह option दिख रहे है, 3 dots का, इस पर click करना है, तो यहां पर जो आपको option दिख रहे है, pin to your profile, इस पर मैं click करूंगी, ठीक है, तो अब यह भी pin हो गया है, इस तरह से, तो आप यहां पर देख सकते हैं, जो भी आप pin करेंगे, वो सामने सामने आ जाएगा, तो इस तरह से आप 3 post या reels को pin करके रख सकते हैं, तो इसके related, अगर आपको कुछ doubts है, या आपको यह वीडियो कैसा लगा, आप में जो comment section में comment करके, ज़रू लिए मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक के लिए, goodbye, take care.